Hello my dear friends, इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं super important sport cups and trophies with the help of funny tricks. और जो भी इसके अंदर हम sports cups and trophies cover करेंगे वो एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सभी एग्जाम्स में मोस्टली ये तो पूछी ही जाती हैं। इसके अंदर हम जो भी करेंगे वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम इसके अंदर सिर्फ इंपॉर्टेंट वाले ही करेंगे, ऐसे तो काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन जो एग्जाम्स में बार बार पूछी जाती हैं या फिर एक दो शिफ्ट्स में एग्जाम होता है तो इन्हीं के अंदर से पूछी जाती हैं, तो हम वो सभी करेंगे जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। वैसे तो काफ़ी ज़्यादा हो सकती हैं और एग्जाम अगर काफ़ी ज़्यादा शिफ्ट्स में होता है, मतलब एक महीने तक होगा, दो महीने तक, तो, तो इनके बाहर से ऑफकोर्स पूछी ही जाएंगी, क्योंकि उनके पास इतनी होती ही नहीं है, राइट। तो हम इनके अंदर वही करेंगे जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिनके बारे में जानना आप सभी को ज़रूरी है। मतलब अगर आप गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इनके बारे में आपको जानना एकदम ज़रूरी है, मतलब ये तो आपको आनी ही चाहिए, राइट। ये वो वाली है, मतलब एकदम सुपर इंपॉर्टेंट। तो चलिए देखते हैं। First is table tennis. इसकी ट्रिक काफ़ी सिंपल है। तो अगर आप Table-tennis खेलोगे तो आप स्वस्थ भी रहोगे और आपको बिलियन रुपए का खर्चा भी नहीं करना पड़ेगा अपनी हेल्थ पर। काफ़ी सिंपल है। अगर आप Table-tennis खेलोगे तो आप स्वस्थ रहोगे, S W A Y T H, इससे हो जाएगा स्वस्थ, राइट। तो अगर आप Table-tennis खेलोगे तो आप स्वस्थ रहोगे और आपको बिलियन रुपए का खर्चा भी नहीं करना पड़ेगा अपनी हेल्थ पर, बिलियन रुपए की सेविंग भी हो जाएगी, राइट। तो Table-tennis के हो जाएंगे Cups जो सुपर इंपॉर्टेंट है, Swaythling Cup, second is Corbillon Cup. So table tennis के Cups हैं Swaythling Cup and Corbillon Cup. अगर आप Table-tennis खेलोगे तो आप स्वस्थ रहोगे और आपको बिलियन रुपए का खर्चा भी नहीं करना पड़ेगा अपनी हेल्थ पर, राइट। अब आप कभी नहीं भूल सकते इसको। नेक्स्ट देखते हैं Tennis. तो Tennis भी काफी सिंपल है। तो एक देव नाम का लड़का था, उसका वेट काफी बढ़ गया था क्योंकि वो घर पर ही रहता था। फिर वो फेडअप हो गया, फेडअप मतलब परेशान हो गया, टायर्ड हो गया, एंग्री हो गया कि मेरा वेट इतना कैसे बढ़ गया, राइट। फिर उसने Tennis खेलना शुरू कर दिया और वो फिर से ठीक हो गया, राइट। सो देव नाम का लड़का था, वो घर पर ही रहता था, तो उसका वेट बढ़ गया काफी ज्यादा और फिर वो फेडअप होकर Tennis खेलने लगा, राइट। सो देव नाम का लड़का वेट बढ़ने पर फेडअप होकर Tennis खेलने लगा। सो Tennis के Cups हो जाएंगे जो सुपर इंपॉर्टेंट हैं, Davis Cup, Wightman Cup और third is Fed Cup. So tennis के Cups हैं Davis Cup, Wightman Cup और Fed Cup, very very important. Dev नाम का लड़का था, वेट बढ़ गया था उसका और वो फेडअप होकर Tennis खेलने लगा, राइट। थर्ड देखते हैं Golf. तो Golf हम कब खेलने जाते हैं? सोकर उठते हैं जब हम, मतलब सोकर उठने के बाद थोड़ा वॉक करते हैं, फ्रेश होते हैं और फिर उसके बाद हम राइड कर कर Golf खेलने जाते हैं Golf कोर्स में, राइट। सो सोकर उठने के बाद थोड़ा वॉक करते हैं और फिर राइड कर कर Golf खेलने जाते हैं Golf कोर्स में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये Golf के Cups काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। Golf हम कब खेलने जाते हैं? सोकर उठने के बाद वॉक करते हैं थोड़ा और फिर राइड कर कर Golf खेलने जाते हैं Golf कोर्स में, राइट। तो Golf के हो जाएंगे Solheim Cup, Walker Cup और Ryder Cup, very very important. Badminton, badminton में भी काफी इंटरेस्टिंग है। तो थॉमस और सुधीर दो फ्रेंड थे और दोनों काफी बैड थे। बैडमिंटन से हो जाएगा दोनों काफी बैड थे। क्यों बैड थे? क्योंकि वो ऊबर के अंदर, ऊबर कार जो होती है, आप सभी ने सुना होगा ओला उबर, सो जो ऊबर कार होती है उसके अंदर वो कप के अंदर पीते थे, राइट। पीते, समझ गए ना आप।
सो बैडमिंटन का हो जाएगा Thomas cup. Thomas and Sudhir दो फ्रेंड्स थे और दोनों काफी बैड थे। क्यों बैड थे? क्योंकि वो ऊबर के अंदर कप में पीते थे, राइट, इसलिए वो बैड थे। सो बैडमिंटन का हो जाएगा Thomas cup, Sudirman cup और Uber Cup. ये सुपर इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बार बार यहीं से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। I hope अब आपको ये याद रहेगा। अगर याद ना रहे तो इसको फिर से देख लेना, और अगर आप वैसे भी इनको रट सकते हो तो वैसे रट लेना, और नहीं तो ये वीडियो देख लेना, आपको थोड़ी हेल्प हो जाएगी, राइट। चलिए अब आगे देखते हैं। फुटबॉल, फुटबॉल भी काफी इंटरेस्टिंग है। Vittal Trophy, तो विटल से हो जाएगा वेरी टोल। तो संतोष नाम का एक प्लेयर था फुटबॉल का, वो वेरी टोल था, मतलब काफी लंबा था, तो फुटबॉल भी ठीक खेलता था, पैर भी लंबे से, तो वो दूर तक फुटबॉल मार देता था। तो दूर तक वो अगर फुटबॉल मार देगा तो सब रोने लगेंगे, काफी तेज लगेगी ना, इतनी दूर तक मार देगा जो देखने वाले हैं, जो ऑडियंस है उनको भी लग जाएगी। सो वेरी टोल संतोष जब फुटबॉल दूर तक मार देगा ना तो सब रोने लगेंगे, राइट। तो इस तरह आप इसको याद रख सकते हो। फुटबॉल का हो जाएगा Vittal Trophy, मतलब वेरी टोल संतोष से हो जाएगा Santosh Trophy, और दूर तक का हो जाएगा Durand Cup, राइट। और मार देगा से हो जाएगा Merdeka Cup, राइट। और सबसे हो जाएगा सब रोतो। यहाँ पर रोना दो बार आया है, आप रोने से इसको याद रख सकते हो, अब आपको तुरंत याद आ जाएगा। रोते कहां पर थे सब? फुटबॉल में, राइट। तो सब रोतो या फिर Rovers Cup, ये दोनों कहाँ के हैं? फुटबॉल के Cups हैं। तो चलिए एक बार और देखते हैं। वेरी टोल संतोष जब दूर तक फुटबॉल मार देगा ना तो सब रोने लगेंगे, राइट। सो फुटबॉल के हो जाएंगे Vittal trophy, Santosh trophy, Durand cup, Merdeka cup, Subroto cup और Rovers cup. Very very important. Next is boat race, ये तो काफी इंटरेस्टिंग है। तो Boat Race हम कहां पर करते हैं? नहर में करते हैं। नहर क्या होता है? कैनाल को बोलते हैं, जैसा आप यहां पर देख पा रहे होंगे इस पिक्चर में। तो नहर हम बोलते हैं कैनाल को, और कैनाल के अंदर ही तो हम Boat Race करते हैं ना। ये तो काफी ईजी है, राइट। सो Boat Race का हो जाएगा नेहरू कप। क्यों? क्योंकि नहर के अंदर ही तो हम बोट रेसिंग करते हैं ना। Very very important. Next is polo. Polo का है इजरा कप। तो एक लाइन तो आप सभी ने सुनी होगी, जब कोई बोलता नहीं है तो हम इस तरह बोलते हैं ना, जरा बोलो। सो Polo से हो जाएगा बोलो। इसकी कुछ इंटरेस्टिंग ट्रिक नहीं बनी तो इस तरह आप इसको रिमेंबर रख सकते हो। सो Polo से बोलो, जरा बोलो, इस तरह बोलते हैं ना हम सभी, जरा बोलो, हमेशा बोलते हैं, काफी ज्यादा बोलते हैं, जरा बोलो थोड़ा, राइट, या जरा बोलो। सो Polo से हो जाएगा जरा बोलो, राइट। Polo का हो जाएगा इजरा कप। क्यों? क्योंकि जरा बोलो, राइट। सो Polo का हो जाएगा Ezra cup. Very very important. Next is Nizam gold cup, यह है Horse Racing के लिए। तो पहले जब सभी लोग हॉर्स पर ट्रैवल करते थे ना तो जाम नहीं लगता था बिल्कुल भी, आप सभी को पता होगा। या फिर जाम होगा तो वहां पर Horse Racing भी नहीं हो सकती, या फिर Horse Racing के अंदर भी जाम नहीं लगता है, राइट। या फिर जब पहले हॉर्स पर सभी लोग ट्रैवल करते थे तो जाम लगता ही नहीं था बिल्कुल भी, राइट। सो Horse Racing का हो जाएगा निजाम कब, नी मतलब नहीं, जाम मतलब जाम, ट्रैफिक जैम, राइट। सो जब सभी लोग हॉर्स पर ट्रैवल करते थे ना, या फिर जब Horse Racing होती है तो वहां पर जाम नहीं लगता है बिल्कुल भी, right. Very very important. So Nizam gold cup हो जाएगा Horse Racing का। नेक्स्ट देखते हैं अब।
Hockey very very important. Hockey से काफी ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और Cricket से भी काफी ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो एक बार देख लेते हैं। हॉकी आप सभी को पता होगा, अगर आप रीजनिंग पढ़ते होंगे तो एच लेटर कौन से नंबर पर आता है, एट्थ नंबर पर आता है, राइट। सो एच एट। और अब आप ये वाला देखो बेंगटन कप, इसके अंदर भी तो एट की स्पेलिंग है ना, E I G H T, eight word इसके अंदर छिपा हुआ है, राइट। सो हॉकी का हो जाएगा बिंगटन कप। क्यों हो जाएगा? क्योंकि एच भी हमारा एट नंबर पर आता है और बिंगटन कप के अंदर भी एट छिपा हुआ है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और इसको अब आप भूल भी नहीं सकते, जैसे ही आप एच देखोगे तुरंत आपको याद आ जाएगा। सो हॉकी का हो जाएगा बिंगटन कप। इसके अलावा बचे हुए जो है ना, इनके अंदर एक चीज कॉमन है, आप सभी ध्यान से देखो, इनके अंदर कुछ सुपीरियर दिखाया गया जिनकी हम रिस्पेक्ट करते हैं, ऐसे लोग दिखाए गए हैं, जैसे स्वामी, अप्पा, अप्पा तमिलनाडु में बोलते हैं ताऊ जी को, चाचा जी को, और कुछ लोग पापा को भी बोलते हैं। सुल्तान, सुल्तान को भी हम थोड़ी रिस्पेक्ट देते हैं, जो किंग होता है, सुल्तान होता है, उसको भी थोड़ी रिस्पेक्ट दी जाती है। और या फिर इंद्र देवता, उनको भी हम रिस्पेक्ट देते हैं, या फिर गुरु नानक देव गुरु जी, राइट, या फिर Maharaja Ranjit Singh. तो सभी लोग जो भी इसके अंदर आए हैं बिंगटन कप के अलावा, उनको हम थोड़ी रिस्पेक्ट देते हैं, राइट, उनका सभी लोग सम्मान करते हैं। तो इस तरह आप इसको याद रख सकते हो। और जो हॉकी प्लेयर्स होते हैं उनका भी हम सम्मान करते हैं। सो हॉकी से फर्स्ट वाला एच क्योंकि एट नंबर पर आता है इसलिए हो जाएगा बिंगटन कप, क्योंकि इसके अंदर एट वर्ड छिपा हुआ है, वेरी इंपॉर्टेंट। और इसके अलावा जो भी बच गए हैं उन सभी का हम सम्मान करते हैं, उनको हम रिस्पेक्ट देते हैं, चाहे वो स्वामी जी हो कोई, या फिर अप्पा हो, या फिर कोई सुल्तान हो, या फिर इंद्र देवता हो, या फिर गुरुजी हो, या फिर कोई महाराजा हो, राइट। इस तरह आप इसको याद रख सकते हो, राइट। तो चलिए देख लेते हैं एक बार कौन कौन से हैं। Beighton cup, Rangaswamy cup, Murugappa gold cup, Sultan Azlan Shah cup, Yadavindra cup, Guru Nanak Dev, Maharaja Ranjit Singh. Very very important. इसके अंदर से काफी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, मोस्टली ये वाला पूछते हैं बिंगटन कप। और इसको आप किस तरह याद रखोगे, क्योंकि एच एट नंबर पर आता है और एट वर्ड इसके अंदर छिपा हुआ है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट देखते हैं Cricket, इसके अंदर से भी काफी पूछ लिए जाते हैं। तो एक दुलीप नाम का प्लेयर था, दुलीप नाम से ही ये Duleep Trophy पड़ा है। तो एक दुलीप नाम का प्लेयर था, उसको बोला गया, उसके उसके साथ किसी ने शर्त रखी कि अगर आप हजार रन बनाकर, हजार रन बनाकर, हजार विजय हजारे से हो जाएगा हजार, और रन जी या फिर ईरानी रन, राइट, दोनों में रन आया है और Cricket के अंदर ही हम रन बनाते हैं। अगर आप हजार रन बनाकर विजय हो जाओगे तो आपको देवधर में एक शीश महल मिलेगा। शीश महल मतलब ग्लास वाला महल, तो आपको देवधर में एक शीश महल मिलेगा। अब आप सोच रहे होंगे देवधर क्या है? देवधर एक वाटरफॉल है झारखंड के अंदर। तो किसी ने उसके साथ बैट रखी या उसके स्पॉन्सर ने उसको बोला, दुलीप अगर आप हजार रन बनाकर विजयी होते हो, मतलब जीत जाते हो मैच, तो आपको देवधर में एक शीश महल देंगे, राइट। सो Cricket का हो जाएगा Duleep Trophy, क्योंकि दुलीप से बोला गया दुलीप अगर आप हजार रन बनाते हो मतलब Vijay Hazare Trophy, और रन से हो जाएगा Ranji trophy and Irani trophy. Irani के अंदर भी आया है run, right, second form of the run, right. So अगर आप हजार रन बनाकर विजयी होते हो तो आपको देवधर में, देवधर कहाँ है, एक झारखंड के अंदर वाटरफॉल है, तो आपको देवधर में एक शीश महल देंगे, गिफ्ट करेंगे, राइट। सो Cricket का हो जाएगा Duleep trophy, Vijay Hazare trophy, Ranji trophy, Irani trophy और second time Vijay trophy, Deodhar trophy, Sheesh Mahal trophy. Very very important. अब आपको ये हमेशा के लिए याद रहेगा, अगर याद ना रहे तो एक बार फिर से वीडियो देख लेना। और जो भी Trophies हमने इसके अंदर की हैं वो सुपर इंपॉर्टेंट है, मतलब एग्जाम्स में वो पूछी जाती हैं काफी ज्यादा टाइम्स।
That's it my dear friends. Please like this video, share this video with your friends, comment below your suggestions. Thank you for watching. Jai Hind.